अब बूर्निंग इस्टुडेंट वी आबस तार्ट आवर न्चेप्टर आफ इंग्लिश ग्रामर 18 टेंसे प्रेजेंट पास्ट एंड फूट्र कौनल से बटता है चेप्टर 15 में क्या पढ़ेंगे देखो पढ़ो और समझे ठीक है ए बी सी यहां पर आपको तीन गॉलम दियेगे हम इने पढ़ेंगे पहले सी सिंग्स सी सिंग मतलब वह गाती है ओकी सी सैंग वह गाय उसने गाया था ठीक है सी विल सिंग्स वह गायेगी विल मतलब आया है मतलब यह काम फ्यूचर में होगा ठीक है बटा हुआ नहीं होने वाला है सेकेंड सीता टेल्स अस्टोरी क्या है सीता स्टोरी कहेगी ओकी टेल्स मतलब प्रेजेंट में कह रही है सीता टोल्डा स्टोरी यह आपका टेल्स का पास्ट फॉर्म है टोल्ड टोल्ड बीता हुआ वह कहे थी ठीक है सीता विल टेल आ स्टोरी सीता स्टोरी कहेगी मनलब आने वाले टाइम है विल आ गया इसका मनलब वह आने वाले टाइम पर स्टोरी कहेगी ओके थर्ड, he works hard वा कठिन पहिश्यम करता है, ठीक है he works hard, ये क्या है present time का हो गया he worked hard, वा कठिन पहिश्यम करता था वर्ग्ड हो गया, ये आपको world देखिये, works का past form में worked ed लग गया है, तो ये वा कठिन पहिश्यम करता था बल्ला वो बीतेवे past की बात कर रहा है यहां पर ही विल वर्क हार्ड वा परिशम करेगा कटिंग परिशम करेगा लेकिन विल आ गया कब फ्यूचर में करेगा अभी कर नहीं ठीक है आने वाले टाइम में वो करेगा ठीक है ही विपस वह रोता है ओके ही वेप्ड विपस का ठर्ड सॉरी विपस का पास्ट है अब है क्या ही थीक्डे ही वैप मिस्वा रोया था ओक्डे ही विल विपड वह रोय गा में आने वाले टाइम पे रोय गा वी विल आ एऔर रहा देχ रहे है FamPlay Saas को आने वाले टाइम tell, work and weeps in group A denote the action which are done in present time these verbs are in the present tense tense means time Developer tio, heat time or latin यहां पर आपको जो वर्व दी गए किरिया दी गए से कि sings, tells, works, weeps, मलब गाना, कहना, करना या रोना जो यह दिया गया है यह आपका क्या है? वर्व से यह action वर्व हुए आपके लिकब हो रहे हैं यह सब आपके present time मलब जो time चल रहा है उस समय में हो रहा है ठीक है? तो यह क्या कहलाएंगे? यह आपके present tense कहलाएंगे जिससे आप सभी लोग जानते हैं न? time means call, यह टेंस में स्काल होता है न? वर्तमान काल जिसे present tense को हम बोलेंगे वर्तमान काल, ओकी? नद जो समय चल रहा है बी, the words sang, told, worked and wept in a group B denote the actions which were done in the past time these words are in the past tense ठीक है? मलब यह आपका जो sang, told हो गया, worked हो गया, wept हो गया तो यह आपका past time मलब बीते हुए समय में यह कारे हुआ है आपका action हुआ है ठीक है? तो these verbs are in the past tense मतलब यह past tense मतलब बीते हुए समय मतलब भूतकाल इसे हम क्या कहेंगे? भूतकाल कहेंगे C, the words will sing, will sing, will tell, will work and will weep in group C यह देख रहे हैं आप A, B, C, group तो यह आपको divide किया गया will take place in the future time यह आने वाले समय के लिए ठीक है? इस verbs are in the future tense उन्हें हम क्या कहते हैं? future tense कहते हैं ठीक है? भविस्षिकाल कहेंगे ओकी? समझ में हम आप जो आने वाला समय है जो आगे future में होगा ठीक है? तो देखिए आप A, group, B, group, C, group तो आपका A, group से पाचल लाए यह कौन सा group था? present था B क्या है आपका past है बटा और C क्या है? future है ओके? तो यह आपके अलग-अलग किये गया थे ग्रूप यह आपका हुआ ठीक है? तो यूनों देखिए kinds of tenses कितने kinds के tenses हो तब यह आपने पढ़ा की? 10, 13, 3 main tenses main मुख कितने tenses है आपके? 3 है present, past and future वर्तमान, भूत, भविस ठीक है? जिसे मतलब present मतलब जो चल रहा है past मतलब जो बीच चुका है future मतलब आने वाला कल ओके? जो आएगा we learn हमने सीखा tense tell us period of time tense हमें क्या बताता? समय बताता है जो चल रहा है यह जो हो गया जो हो चुका है? ठीक है? present, past, past and future आप इस chapter को once again read out करेंगे ओके बता?